नमस्कार दोस्तों, Auto Tuch चैनल की नई वीडियो में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको अनबॉक्स करके दिखाने वाले हैं honda shine गाड़ी के clutch कटोरे को। दोस्तों, ये जो clutch katora है आपका honda stunner में भी सेम फिट हो जाता है। honda shine और honda stunner जो B S three B S four model रहता है उसमें ये सेम ही clutch katora फिट हो जाता है। तो दोस्तों, वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको इस clutch कटोरे को अनबॉक्स करके दिखाएंगे। और वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि आप अगर इस वीडियो के एंड तक बने रहेंगे तो आपका बहुत सा पैसा बचने वाला है। क्योंकि जो ये clutch katora रहता है इसमें तीन चार Part Number आते हैं और आप वीडियो के एंड तक बने रहिए तो मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा कि आपको कौन से Part Number का clutch katora ख़रीदना चाहिए, जिससे कि आपका बहुत सा पैसा बच सके। चलिए आपको इस clutch कटोरे को अनबॉक्स करके दिखा देते हैं। दोस्तों, ये honda का hundred percent genuine spare part है। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, क्योंकि हम अपने चैनल पे टू व्हीलर स्पेयर पार्ट्स की अनबॉक्सिंग वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं, जिससे कि आपको पार्ट्स के बारे में पूरी जानकारी रहती है कि कौन सा पार्ट आपको मार्केट में कितने रुपए का देखने को मिलता है। और इसके साथ ही दोस्तों, हम अपने चैनल पे सही जानकारी आपको प्रोवाइड करवाते हैं, जिससे कि आपको पार्ट्स खरीदते वक्त पैसे बच सकें। तो दोस्तों, ये clutch कटोरे को हमने अनबॉक्स कर लिया है और कुछ इस तरह का clutch katora है दोस्तों, जो आपका Honda Shine B S three B S four model में फिट हो जाने वाला है। दोस्तों, ये सेम कटोरा आपका honda stunner में भी फिट हो जाएगा, आपका देख सकते हैं। हर एंगल से दोस्तों आपको इस clutch कटोरे को दिखा देते हैं। देख सकते हैं दोस्तों, ये विथ गियर के साथ में आता है। इसमें जो ये गियर रहती है, ये गियर भी लगी हुई आती है। तो ये clutch katora असेंबली इसको कह सकते हैं हम। और पीछे से कुछ सब आपको इस तरह का देखने को मिल जाता है। देख लेते हैं किस कंपनी के clutch कटोरे को वेंडर सप्लाई में लिया गया है। तो दोस्तों, ये हम आपको दिखा रहे हैं, ये एफ सी सी इंडिया से clutch assembly को वेंडर सप्लाई में लिया गया है। देख सकते हैं एफ सी सी इंडिया इस पर लिखा हुआ है, के एस पी, यहाँ पे कुछ Part Number वगैरह लिखे हुए हैं इसके। दोस्तों, ये hundred percent genuine spare part है। तो चलिए बात करते हैं दोस्तों इस clutch कटोरे के प्राइस की और इसके Part Number की। तो दोस्तों, इसका Part Number है double two one double zero K W F nine four zero, इसका Part Number है। और दोस्तों, अगर इसकी प्राइस की बात करें तो ये सिर्फ और सिर्फ आपको तेरह सौ दो रुपये का देखने को मिल जाता है। outer complete clutch इसमें डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और दोस्तों, ये आप इसी Part Number से ख़रीदिएगा तो आपको तेरह सौ दो रुपये में मिलेगा। और अगर आप इसमें दूसरे Part Number से ख़रीदते हैं, के टी ई Part Number से आप इसको अगर ख़रीदेंगे तो आपको यही सेम clutch katora उन्नीस सौ रुपये का देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों, ये Part Number का clutch katora ख़रीद के आप अपने पैसे को बचा सकते हैं।
तो दोस्तों ये जो वीडियो है मैंने इन्फॉर्मेशन के पर्पज़ से बनाई है, जिससे कि आपको clutch katora ख़रीदते वक्त आपके बहुत से पैसे बच सकें। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम इसी तरह की पार्ट से रिलेटेड वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं, जिससे कि आपका बहुत सा पैसा बच सके। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।